हेलो बच्चो इससे पहले वाले वीडियो में मैं आपको बता चुकी हूँ 120 हड्डियों के बारे में और पैल्विक ग्रडल के 122 हड्डियों के बारे में हम बात कर चुके हैं इस वीडियो में हम बात करेंगे अपेंडिकुलर की बची हुई 4 हड्डियों के बारे में अब आप बोलोगे माम यह appendicular क्या होता है भाई मैं बता चुकी हूँ appendicular वो हड्डियां होती है जो किसी की रक्षा नहीं करती है जो चलने फिन्ने की काम आती है उन्हें हम कहते हैं appendicular हड्डियां अपेंडिकुलर बूंट तो यह हम 122 हड्डियों के बारे में पढ़ चुके ह है हमारे पहले वाले वीडियो में 122 हड्डि के बारे में मैंने आपको 122 हड्डि के बारे में बताया था और उनके क्या-क्या नाम होते हैं यह हम पढ़ने वाले हैं collar bone कि संख्या होती है दो इनको beauty bone भी कहते है जो पतली-पतली लड़किया होती है उनमें यह collar bone दिखाई पड़ते हैं, इसे हम beauty bone भी कहते हैं, इसे क्या बोलते हैं, beauty bone भी कहते हैं, लेकिन जो मोटे हो जाते हैं, तो यहाँ fat जमा होने के कारण, यह beauty bone दिखाई नहीं पड़ता है, इनकी संख्या दो होती है, यह ass shaped के होते हैं, किस shaped के होते हैं, ass shaped की bone होती है, और इसकी जो रहते हैं इसक्या पुला और इसक्या की संख्यावी 2 होती है कितनी होती है दो होती है तो 2 प्लस 2 मतलब कॉलर बोन प्लस शोल्डर बोन मिलाके हो गई 2 प्लस 2 is equal to 4 122 हड्यों के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं तो 122 प्लस 4 मिलाके हमारी हो गई 126 बोन है ना 126 हड्यों जो के हमारी अपेंडिकुलर में होती है तो आज यह हमारा अपेंडिकुलर का पार्ट कंप्लीट हुआ हमारे नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे axial bone के बारे में जो हमारे internal organs की रक्षा करती है उन्हें हम axial bone कहते हैं जिनकी संख्या 80 होती है टोटल मिलाके हो जाती है 206 हड्यों तो बिलकुल भी आप कहीं जाएगा मात आप देखिएगा आपको knowledge होने वाली है कि कौन कौन सी हड्यों के क्या क्या नाम होते है और कौन सी हड्यों कहा होती है और किस हड्यों का नाम